तो बच्चों इस वीडियो के अंदर हम करेंगे क्लास टेंथ के chapter number 12 surface areas and volumes की एक्सरसाइज 12.2 का क्वेश्चन नंबर 4। तो क्वेश्चन 4 में हमें दिया है a pen stand made of wood is in the shape of a cuboid with 4 conical depressions to hold pens. एक पेन स्टैंड बनाया गया है लकड़ी का, और वो कैसी शेप में है, क्यूबॉइड की शेप में, और उसमें पेन को स्टैंड करने के लिए चार कॉनिकल डिप्रेशन मतलब कोन की शेप की जगह बनाई गई है, जिससे कि पेन उसके अंदर होल्ड किया जा सके। तो इसकी जो फिगर है वो आपको बुक में भी दिखा रखी है, बहुत सिंपल सी फिगर इसमें दिखाई है। तो देखो यहाँ पर ये कोन की शेप का, उसके क्यूबॉइड की शेप का एक क्या है, एक लकड़ी का टुकड़ा है, और इसमें यहाँ पर अंदर की तरफ क्या बने हुए हैं, कॉनिकल डिप्रेशन बने हुए हैं। ये कैसी शेप है यहाँ पर, ये कोन के जैसी शेप बनी हुई है यहाँ पर, ठीक है, कैसी शेप है ये, कोन की। तो और इस तरीके से इस पर पेन क्या हो जाएंगे, स्टैंड हो जाएंगे। जैसे मान लीजिए ये आपके पास कोई लकड़ी का टुकड़ा है, इसके अंदर एक पेन यहाँ पर खड़ा कर दिया गया, एक यहाँ पर, एक यहाँ पर और एक यहाँ पर, कोन के जैसी शेप इसमें से काट के बाहर निकाल दी। तो और क्या दिया है फिर उसके बाद, उसके बाद हमें डायमेंशंस दे रखी है, किसकी, क्यूबॉइड की। तो क्यूबॉइड की हमें क्या क्या चीज बताई है, लेंथ दे रखी है कितनी है 15, ब्रेथ दे रखी है और हाइट दे रखी है, मतलब तीनों चीजें हमारे पास। और जो हमारे पास कॉनिकल डिप्रेशंस हैं उसकी हमें रेडियस दे रखी है 0.5 सेंटीमीटर और डेप्थ दे रखी है, मतलब जो उसकी एच हम मानेंगे वो कितनी दे रखी है 1.4। और हमें बताना है कि वो जो स्टैंड बनाया गया है लकड़ी का, उसके अंदर लकड़ी का वॉल्यूम कितना है। तो हमारे पास सिंपल सी चीज है कि हमारे पास जो क्यूबॉइड था उसमें से हमने जो कॉनिकल डिप्रेशंस थे उनको तो काट के बाहर निकाल दिया, तो उनकी जो लकड़ी है वो तो खत्म हो गई। तो हम क्या काम करेंगे, वॉल्यूम ऑफ वुड निकालने के लिए जो क्यूबॉइड का वॉल्यूम है उसमें से माइनस कर देंगे 4 कॉनिकल डिप्रेशंस का वॉल्यूम, ठीक है। तो पहले हम क्या काम करते हैं, पहले हम एक बना लेते हैं क्यूबॉइड और फिर मैं आपको दिखाता हूं कि सॉल्यूशन कैसे करना है, ठीक है। इस तरीके का कोई क्या दे रखा हमें क्यूबॉइड, और इसके अंदर क्या बने हुए हैं यहाँ पर कोनिकल डिप्रेशन बने हुए हैं। ऐसे कितने बने हुए हैं, 4। तो यहाँ पर हमने क्या बना दिए, कोनिकल डिप्रेशन बना दिए, ठीक है। ये चार कोनिकल डिप्रेशन हमने यहाँ पर ड्रॉ कर दिए। और मैं ये जो चारों कॉनिकल डिप्रेशन है इनको बाहर भी निकाल कर आपको दिखाता हूँ कि जैसे बड़ा सा करके दिखा रहा हूँ इसको थोड़ा सा, ठीक है। ये यहाँ पर क्या हो गया ताकि आप समझ सको, ये हो गया आपका कोनिकल डिप्रेशन। अब हमें क्या क्या चीज़ दे रखी है वो हम लिख लेते हैं। तो यहाँ से यहाँ तक ये जो इसकी रेडियस है वो रेडियस दे रखी है 0.5 सेंटीमीटर, ये दे रखी है। और इसकी जो डेप्थ है मतलब जो इसकी गहराई है यहाँ से यहाँ तक, इसकी एच वो कितनी दे रखी है 1.4 सेंटीमीटर। इसकी लेंथ ब्रेथ हाइट भी हमें दे रखी है, तो उनको हम लिख लेते हैं और फिर इसका सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर आप लिखोगे लेंथ ऑफ क्यूबॉइड वो कितनी दे रखी है, वो है 15 सेंटीमीटर। उसके बाद हमें ब्रेथ दे रखी है, तो breadth of cuboid equal to दे रखी है कितनी, 10 सेंटीमीटर। और उसके बाद हमें हाइट ऑफ क्यूबॉइड वो दे रखी है कितनी, 3.5 सेंटीमीटर। ये रही तीनों चीजें। उसके बाद रेडियस ऑफ कोनिकल डिप्रेशन, सब चीज आपको जो जो गिवन होती है उसको लिख लिया करो पहले। रेडियस ऑफ कोनिकल डिप्रेशन वो कितना दे रखा है, 0.5 सेंटीमीटर। और हमें दे रखी है डेप्थ ऑफ कोनिकल डिप्रेशन कितनी, वो है अपने पास 1.4 सेंटीमीटर। ठीक है, अब आपको क्या करना है, आपको निकालनी है वॉल्यूम ऑफ वुड। तो अब तो बहुत इजी है, यहां पर आप लिखोगे volume of the wood in entire stand, पूरे के पूरे स्टैंड में कितनी लकड़ी यूज करी गई है। उसके लिए हम क्या करने वाले हैं, उसके हम क्यूबॉइड के वॉल्यूम में से, क्योंकि क्यूबॉइड का बना हुआ था पहले लकड़ी, उसमें से हम क्या काम करेंगे, volume of 4 conical depressions को कर देंगे minus, volume of 4 conical depressions. ठीक है, और यहाँ पर अब इनके फॉर्मूले रख लो और सीधा सीधा सॉल्यूशन ही करना है, और तो कुछ है नहीं इसमें, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है ये तो। तो वॉल्यूम ऑफ क्यूबॉइड क्या होता है, वो होता है L into B into H, मतलब length into breadth into height. और 4 कॉनिकल डिप्रेशन, एक कोन का कितना होता है, one upon three pi R cube, तो sorry one upon three pi R square H, तो 4 का कितना हो जाएगा, 4 into one upon three pi R square H. इनकी वैल्यूज को पुट कर लेते हैं। इसकी जो एच है इसको मैं ले लेता हूँ कैपिटल एच, ये क्या मान लेते हैं इसकी कैपिटल एच, क्योंकि दो दो एच हो जाएंगी, फिर इसकी एच भी है एक, उसको हमने स्मॉल एच मान लिया, यहाँ पर कैपिटल एच लिख देता हूँ। तो अब यहाँ पर वैल्यूज को पुट कर लेते हैं। लेंथ कितनी दे रखी है 15, ब्रेथ कितनी दे रखी है 10, और हाइट कितनी दे रखी है 3.5, माइनस फोर इंटू one upon three, pi की जगह पर पाई की वैल्यू खोल लेते हैं twenty two upon seven, R की जगह पर radius of the conical depression कितनी है 0.5, उसको लिख लेते हैं दो बार, और हाइट ऑफ कोनिकल डिप्रेशन कितनी है 1.4।
पॉइंट हटा लो यहाँ पर, अपॉन में टेन आ गया। यहाँ के पॉइंटों को हटा लेते हैं साथ के साथ, यहाँ पर टेन आ गया, इसके अपॉन में टेन आ गया और इसके अपॉन में भी टेन आ गया। यहाँ पर इस टेन से टेन कैंसिल आउट हो गया, फिफ्टीन बचा और थर्टी फाइव बचा, इन दोनों की मल्टीप्लाई कर लो तो फिफ्टीन फाइव जा सेवेंटी फाइव, सेवेंटी फाइव का फाइव कैरी सेवन, फिफ्टीन थ्री जा फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव और सेवन कितने हो गए, फोर्टी फाइव और सेवन हो गए फिफ्टी टू, माइनस फोर इंटू, यहाँ पर जो जो चीज़ कैंसिल हो रही है उनको कैंसिल आउट कर देते हैं। क्या क्या कैंसिल हो रहा है, फोर सेवन वन जा सेवन और सेवन टू जा फोर्टीन, ये कैंसिल आउट हो गए। चलो फाइव वन जा फाइव एंड फाइव टू जा टेन, ये कैंसिल आउट हो गया। उसके बाद टू वन जा टू एंड टू वन जा टू, ये भी कैंसिल हो गए। उसके बाद फाइव वन जा फाइव एंड फाइव टू जा टेन, ये भी कैंसिल हो गया। उसके बाद टू से इसको कैंसिल कर सकते हैं, टू वन जा टू और टू से चला गया कितने बार, इलेवन बार। ऊपर क्या क्या बचा अपने पास, ऊपर बचा बस इलेवन, तो उसको लिख लेते हैं। और नीचे क्या बचा, थ्री टेन जा थर्टी। अब इस ये दोनों भी कट जाएंगे तो टू टू जा फोर और टू से कट जाएगा कितनी बार, फिफ्टीन बार। अब आगे सॉल्व करते हैं इसको, तो ये हो जाएगा five two five minus two की मल्टीप्लाई इलेवन में तो twenty two upon fifteen, twenty two को डिवाइड करते हैं फिफ्टीन से, ठीक है, क्योंकि जो आएगा उसको सीधा सीधा फाइव ट्वेंटी फाइव में से माइनस करके अपना आंसर ही आना है। अब तो ट्वेंटी टू को डिवाइड कर लेते हैं फिफ्टीन से, आ, पेंसिल ले लेता हूँ, इधर देखो ट्वेंटी टू को डिवाइड करो फिफ्टीन से तो फिफ्टीन वन जा फिफ्टीन, कितना बचा सेवन, पॉइंट लगा हुआ है तो पॉइंट लगा के आ, पॉइंट लगा के क्या बढ़ा देंगे हम, जीरो, तो ये हो जाएगा फिफ्टीन फोर जा सिक्सटी, कितना बचा टेन, पॉइंट लगा हुआ ही है फिर जीरो बढ़ा लेते हैं तो ये हो जाएगा फिफ्टीन सिक्स जा नाइन्टी, फिर क्या बचा, फिर टेन बचा, पॉइंट लगा हुआ ही है फिर जीरो बढ़ा लो, फिफ्टीन सिक्स जा नाइन्टी, तो ये तो यही आता रहेगा। अब तो ये आ गया कितना one point four six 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 six, यही आता रहेगा। तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, इसको हम लिख सकते हैं five two five minus one point four six का बार। बार का मतलब ये है कि अब सिक्स इसमें क्या हो रहा है, रिपीट हो रहा है, या फिर आप चाहो तो इसको राउंड ऑफ कर सकते हो। चलो राउंड ऑफ करके करते हैं क्योंकि शायद आंसर ऐसे ही दे रखा है। तो ये हो गया five twenty five minus one point four six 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 ऐसे करके दे रखा है। तो यहाँ पर हम क्या काम करते हैं, हमको पॉइंट के बाद दो डिजिट तक सॉल्व करना होता है, तो इसको राउंड ऑफ कर लेते हैं। अगर ये वाली डिजिट होती है फाइव या फाइव से बड़ी तो हम क्या काम करते हैं, इससे एक इसको दे देते हैं, मतलब वन पॉइंट फोर सिक्स किसके ज़्यादा पास है, वन पॉइंट फोर सेवन के, आ, मतलब ये जो सिक्स है सीधा सीधा सिंपल कुछ नहीं करना, बस इस सिक्स से इसको एक दे दो। ठीक है तो यहाँ पर कितना हो जाएगा? Five twenty five minus one point four seven. जैसे ये चीज मैंने आपको पिछले क्वेश्चंस में ही बता रखी है, जैसे मान लो अगर यहाँ पर लिखा होता वन पॉइंट फोर सेवन ऐसा है, तो अगर ये वाला नंबर बड़ा होता है ना तो ये फाइव से, तो ये अपना एक इसको दे जाता है। इसका मतलब ये है कि ये वाला जो नंबर है ये 1.5 हो जाएगा, मतलब ये 1.5 के ज़्यादा नज़दीक है। और अगर मान लीजिए यहीं पर ये होता 1.43, तो अब ये राउंड ऑफ होते में ये कुछ नहीं दे पाता इसको, इसका क्या हो जाता 1.4, क्योंकि ये 1.43 किसके ज़्यादा पास है, 1.4 के या 1.5 के। इस तरीके से राउंड ऑफ कर लेते हैं। अब इनको माइनस कर लो, बस माइनस करके अपना आंसर आ जाएगा। तो ये हो गया फाइव, इधर कर लेता हूँ फाइव टू फाइव में से माइनस करना है वन पॉइंट फोर सेवन, तो ये फाइव टू फाइव पॉइंट से पहले का माना जाता है, उसमें जीरो लगा लिया। अब माइनस करो, यहाँ टेन हो जाएगा, इधर से कैरी लेकर आते रहोगे, माइनस तो आते होंगे, तो टेन में से सेवन गया तो थ्री बचा, यहाँ नाइन बचेगा, नाइन में से फोर गया तो फाइव बचा। उसके बाद यहाँ पर से कैरी दिया होगा आपने, तो फाइव में से वन गया तो सॉरी फोर में से वन गया तो थ्री, ये टू एज इट इज बचेगा और ये फाइव, तो ये आ गया five two three point five three centimetre cube. ठीक है, ये किसका वॉल्यूम आ गया आपके पास, जो पेन स्टैंड के अंदर लकड़ी है उसका वॉल्यूम ये है। ठीक है, तो ये हो गया आपका क्वेश्चन फोर। इसमें अगर कोई डाउट हो तो पूछ लेना, वैसे तो सिंपल ही क्वेश्चन है, बस आपको क्यूबॉइड के में से चार कोनिकल डिप्रेशन माइनस करने। ठीक है, ऐसे कर लो। चलो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।